तो दोस्तों, अगर आपका लर्निंग लाइसेंस बन चुका है और अब आपको नहीं पता है कि उसके बाद आपको क्या करना है, अपने परमानेंट लाइसेंस के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है, सो don't worry, इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं। तो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका ड्राइविंग लाइसेंस के पार्ट टू में। पार्ट वन में मैंने आपको बताया था कैसे आपको अपना लर्निंग लाइसेंस बनाना है, कैसे उसका टेस्ट देना है, सारा प्रोसेस मैंने आपको बताया था। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो जाकर आप वॉच कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, अगर आपका लर्निंग लाइसेंस नहीं बना है तो ये वीडियो आप किसी काम का नहीं है, और अगर आपका लाइसेंस बन चुका है तो फिर उसका तीस दिन हो गया तो उसके बाद आपको क्या करना है, मतलब आपको परमानेंट लाइसेंस के लिए अप्लाई कैसे करना है, इसका कंप्लीट प्रोसेस आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। उसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अप्लाई करने के बाद आपको slot booking कैसे करना है, आपको आरटीओ में जाकर क्या करना है, सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो, बट I am sure इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो परमानेंट लाइसेंस है वो आप काफ़ी आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए फिर बिना देर के हुए वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। सो फ्रेंड्स, हम उसी वेबसाइट में आ चुके हैं जहां से हमने लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई किया था। यहां पर आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन है अप्लाई फॉर लर्नर लाइसेंस, और उसके बाद यहां पर आपको सेकंड ऑप्शन दिया गया है अप्लाई फॉर ड्राइविंग लाइसेंस। तो इसी ऑप्शन से यहाँ पर हम परमानेंट डीएल के लिए अप्लाई करेंगे। तो सिंपली आपको सबसे पहले इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ स्टेप्स यहाँ पर दिखाए जाएंगे, तो इस स्टेप को आपको फॉलो करना होगा। ये स्टेट वाइज यहाँ पर अलग अलग कम या फिर ज़्यादा भी हो सकते हैं। हो सकता है कि आपके स्टेट में एक या दो स्टेप कम या फिर ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो जितने भी स्टेप यहाँ पर आपको दिखाए जा रहे हैं सारे आपको फॉलो करने हैं, जो कि मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर आपको बताऊंगा। तो फिलहाल यहाँ पर हम कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपसे आपका लाइसेंस नंबर पूछा जा रहा है। तीन ऑप्शन है आपके पास, या तो होल्डिंग लर्नर लाइसेंस, या तो होल्डिंग फॉरेन डीएल, या तो होल्डिंग डिफेंस लाइसेंस। तो यहाँ पर अगर आपके पास लर्नर लाइसेंस है तो आप फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक रहने देंगे। देन यहाँ पर नीचे आपको लर्नर्स लाइसेंस नंबर यहाँ पर देखिए एंटर करना है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, देन इसको आपको सबमिट करना है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दूं, यहाँ पर देखिए नीचे आपको नोट करके भी दिया गया है कि आपका जो लाइसेंस नंबर है बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर आपको एंटर करना है जैसा कि आपका लाइसेंस में दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर नीचे एग्जाम्पल के तौर पर आपको बताया गया, अगर आपका जो लाइसेंस नंबर है वो R J fourteen space slash triple zero one two three four slash two zero one seven है तो आपको बिल्कुल उसी तरह से उसको एंटर करना होगा। यहाँ पर आर जे फोर्टीन आप लिखेंगे, उसके बाद स्पेस देंगे, फिर स्लैश लगाएंगे, फिर triple zero one two three four slash two thousand seventeen है, फिर जो भी आपका लाइसेंस नंबर है। तो आपको जैसा मेंशन है आपके लाइसेंस में नंबर बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर एंटर करना है। जहां पर स्पेस है वहां पर आप स्पेस लगाएंगे, जहां पर स्लैश लगा हुआ है वहां पर आपको स्लैश लगा देना है। उसके बाद यहाँ पर आप इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर आपके जो लाइसेंस है उसका क्लास जो भी यहाँ पर आपने डाला होगा टू व्हीलर फोर व्हीलर, वो यहाँ पर आपको दिखाएगा अगर आपने सही एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर डाला होगा तो।
अगर आप गलत नंबर डालेंगे तो यहाँ पर दिखाएगा कि आपने ऑलरेडी लाइसेंस के लिए अप्लाई कर दिया है। तो ऐसी कंडीशन में आपको एक बार नंबर चेक करना है और उसको सही करके यहाँ पर एंटर करना है। तो यहाँ पर फिलहाल इसको हम ओके करते हैं। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर जो भी डिटेल्स आपने अपने लर्नर लाइसेंस में डाली हुई थी पूरी की पूरी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हो जाएगी। यहाँ पर आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, जो भी आपने डेटा लर्निंग में डाला था वो यहाँ पर ऑटोमेटिक फैच कर लेगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली आ जाना है नीचे। अब यहाँ पर देखिए आपको अगर आरटीओ ऑफिस चेंज करना है तो यहाँ पर आप आरटीओ ऑफिस अभी चेंज कर सकते हैं। अगर आपने लर्निंग लाइसेंस में दूसरा आरटीओ डाला था, अभी आप दूसरा डालना चाहते हैं तो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं। बट ये जो सर्विस है सभी स्टेट में अवेलेबल नहीं है। मैं मध्य प्रदेश में अप्लाई कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप आरटीओ ऑफिस चेंज कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको नहीं करना है तो आप आरटीओ ऑफिस वही रहने देंगे, नीचे आप आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए जो भी व्हीकल क्लास आपने अपने लर्निंग लाइसेंस में डाला हुआ था वो यहाँ पर नीचे आपको दिखा रहा है। अगर आपको, आपको दोनों क्लासेस यहाँ पर परमानेंट लाइसेंस में डालना है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट ऑल पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक देखिए यहाँ पर राइट साइड जो आपकी क्लास है वो एंटर हो जाएंगी। अगर आपको दोनों में से कोई एक चुनना है तो आप उसको सेलेक्ट करके राइट एरो में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ही क्लास ऐड हो जाएगी। अब यहाँ पर हमने दोनों क्लास सेलेक्ट कर ली है। उसके बाद यहाँ पर हमें मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट डिक्लेरेशन यहाँ पर फिल करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर देखिए नीचे self declaration as to medical fitness का एक ऑप्शन आपको दिया गया है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद बिल्कुल वैसा ही आपके सामने एक फॉर्म आ जाएगा जैसे कि लर्निंग लाइसेंस में आया हुआ था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको छह क्वेश्चन के आंसर देना है। कैसे आपको आंसर करना है मैं बता देता हूँ। सबसे पहले ये आपसे पूछ रहा है क्या आपको दौरे पड़ने की बीमारी है, तो यहाँ पर आप नो करेंगे। देन आपसे पूछ रहा है आपको दोनों आंखों से बराबर दिखता है, यहाँ पर आपको यस करना है। उसके बाद पूछ रहा है क्या आपने एक्सीडेंट में अपना हाथ या फिर पैर कभी खोया है, तो यहाँ पर भी आप नो कर देंगे। उसके बाद पूछ रहा है क्या आपको नाइट ब्लाइंडनेस है, तो यहाँ पर भी आपको नो कर देना है। देन यहाँ पर क्या आपको कम सुनाई देता है, तो यहाँ पर भी आप नो करेंगे। और सबसे लास्ट ये आपसे पूछ रहा है क्या आपको कोई ऐसी बीमारी है जो आपकी ड्राइविंग को अफेक्ट कर सकती है, तो यहाँ पर भी आप नो कर देंगे। देन नीचे आपको चेक बॉक्स पर टिक करना है और इसको सबमिट कर देना है। सबमिट के बाद इसको आप ओके करेंगे तो आपका जो मेडिकल फिटनेस का फॉर्म है वो यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको आप बैक कर लेंगे। बैक करने के बाद ये आपको वापस यहाँ पर रिडायरेक्ट कर देगा। अब यहाँ पर हमारा ये वाला जो पेज है वो कंप्लीट हो चुका है। तो सिंपली यहाँ पर हमें सबसे नीचे सबमिट का बटन देगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद पूछा आर you sure, इसको अगेन ओके करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं congratulations your application has been submitted successfully, इसको आप यहाँ पर ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपका जो रेफरेंस स्लिप है वो जनरेट हो चुका है। अगर आप चाहते हैं तो इसको आप प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए राइट हैंड साइड आपको ऑप्शन दिया गया है एप्लीकेशन फॉर्म प्रीफिल्ड और प्रिंट एक्नॉलेजमेंट का, तो यहाँ पर क्लिक करके आप इसको प्रिंट आउट ले सकते हैं। बट मैं यहाँ पर अभी आपको प्रिंट लेकर नहीं बता रहा हूँ। मैं सबसे लास्ट में जब हमारा एप्लीकेशन पूरा हो जाएगा तो मैं आपको बताऊंगा आपको एप्लीकेशन कहाँ से प्रिंट करना है और क्या-क्या प्रिंट करना है। एक बार में हम सारा कुछ प्रिंट करके आपको दिखाएंगे। तो फिलहाल यहाँ पर ये वाला स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया है। आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। यहाँ पर देखिए आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका application number, date of birth automatic आ चुका है। आपको कैप्चर कोड डालकर इसको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपके एप्लीकेशन का स्टेटस आपको दिखा रहा है। देखिए हमारा जो फर्स्ट स्टेप था फिल एप्लीकेशन डिटेल्स, तो वो हमने कंप्लीट कर लिया है। सेकंड स्टेप है upload documents to be done by the applicant. तो यहाँ पर हमें डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए सिंपली हमें प्रोसीड की बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर एक प्रीव्यू आपको दिखाएगा, तो इसको आप ओके कर देंगे। अब यहाँ पर आपके सामने डॉक्यूमेंट अपलोड करने का सेक्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट आपको दिए गए हैं, तो आपको डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आ रहे हैं, एज प्रूफ और एड्रेस प्रूफ। हो सकता है कि आपके सामने यहाँ पर learning licence का ऑप्शन भी आ रहा हो, तो आपको वो भी अपलोड करना होगा। बट हमारे स्टेट में केवल एज प्रूफ और एड्रेस प्रूफ के लिए यहाँ पर हम डॉक्यूमेंट अपलोड करने बोल रहा है। तो यहाँ पर हम पहले एज प्रूफ अपलोड करते हैं, इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद प्रूफ में आप क्या लगा रहे हैं, तो यहाँ पर सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, जो भी आपके पास अवेलेबल है आप लगा सकते हैं। फिलहाल हमारे पास आधार कार्ड है तो हम आधार कार्ड लगा रहे हैं, यहाँ पर हम आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपसे पूछ रहा है इशूड बाय, तो यहाँ पर आप यू आई डी आई डाल सकते हैं क्योंकि हम आधार कार्ड डाल रहे हैं। Then issue date, तो यहाँ पर आपके आधार कार्ड में आपको लेफ्ट हैंड साइड उसका जो इशू डेट है वो देखने को मिल जाएगा, वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। उसके बाद आपको कॉन्टैक्ट नंबर में कुछ भी नहीं डालना है। अब यहाँ पर जैसे कि हम आधार कार्ड अपलोड कर रहे हैं तो आधार कार्ड आपको स्कैन करके रख लेना है और यहाँ पर आपको चूज फाइल में क्लिक करके जहाँ पर भी आपने डॉक्यूमेंट सेव किया है उसको यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। अब एक बात यहाँ पर मैं आपको और बता दूं कि यहाँ पर अगर आपसे बोल रहा है कि आपको सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट डालना है तो आपको क्या करना है, एक फोटो कॉपी कर लेना डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट का और उसमें नीचे आपको अपने खुद के सिग्नेचर मार लेना है। उसके बाद उसको स्कैन करके आपको इसमें अपलोड कर देना है। तो काफी आसानी से आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सक्सेसफुल यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। उसके अलावा डॉक्यूमेंट साइज की अगर हम बात करें तो जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर आप स्कैन कर रहे हैं उसका मैक्सिमम साइज यहाँ पर 500 के बी होना चाहिए, उससे ज़्यादा साइज का ना हो। अब यहाँ पर आप जैसे ही फाइल को सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पर आपको अपलोड वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, व्यू एंड कंफर्म। तो यहाँ पर व्यू पर क्लिक करके आप डॉक्यूमेंट चेक कर सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट प्रॉपर अपलोड हुआ है फिर नहीं हुआ है, और कंफर्म पर करके आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम फिलहाल कंफर्म के बटन पर क्लिक करते हैं, जिसके बाद अगर आपका डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए नीचे ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पर अपलोडेड डॉक्यूमेंट में आपका जो एज प्रूफ है वो अपलोड हो चुका है। यहाँ पर आप स्टेटस देख सकते हैं, सेव दिखा रहा है। उसके बाद हम नेक्स्ट डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। अब यहाँ पर अगेन आपको डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए अभी दो ऑप्शन आ रहे थे, अब एक ही ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करते जाएंगे उसका ऑप्शन यहाँ पर अलग हो जाएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पर हम एड्रेस प्रूफ अपलोड करेंगे। एड्रेस प्रूफ में भी यहाँ पर हम आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे और बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर इशूड बाय में यू आई डी आई डाल देंगे, इशू डेट डाल देंगे। उसके बाद चूज फाइल में क्लिक करके डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेंगे और इसको अपलोड कर देंगे। अब जैसे ही यहाँ पर आपके दोनों डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएंगे तो यहाँ पर देखिए all documents are uploaded successfully, और यहाँ पर जो ऑप्शन आ रहे थे ऊपर वो अलग हो गए हैं। आपके केस में हो सकता है जैसे कि मैंने आपको बताया कि learning licence आपसे मांग रहा है तो वो भी यहाँ पर आपको बिल्कुल उसी तरह से अपलोड कर देना है। जैसे ही आपके सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे तो यहाँ पर आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अगेन कैप्चा कोड डालकर इसको आप सबमिट करेंगे, जिसके बाद एक बार फिर से ही अब आपको आपके एप्लीकेशन का स्टेटस दिखाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा first and second step complete हो चुका है, फिल एप्लीकेशन फॉर्म और अपलोड डॉक्यूमेंट। थर्ड स्टेप है हमारा फीस पेमेंट का, तो यहाँ पर अब हमें इसका फीस पेमेंट करना होगा।
फीस पेमेंट करने के लिए यहाँ पर हम प्रोसीड की बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से आपकी जो फीस है वो रिफ्लेक्ट कर रहा है। अब यहाँ पर आपको कितना फीस पे करना है, तो यहाँ पर मैं मध्य प्रदेश में लाइसेंस अप्लाई कर रहा हूँ टू प्लस फोर व्हीलर के लिए। तो यहाँ पर इसकी जो फीस है वो लगभग एक हज़ार पचहत्तर रुपये। आपके स्टेट में हो सकता है कि जो फीस है थोड़ा बहुत कम या फिर ज़्यादा हो सकती है, लेकिन अगर आप केवल टू व्हीलर के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी जो फीस है वो यहाँ पर काफ़ी कम हो जाती है। जो भी यहाँ पर अमाउंट होगा वो आपको रिफ्लेक्ट करेगा। अब यहाँ पर इसका फीस पेमेंट करने के लिए आपको नीचे बैंक वाले ऑप्शन में एस बी आई ई पे का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। Then यहाँ पर कैप्चा कोड एंटर करके और पे नाउ के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको पेमेंट प्रीव्यू दिखाया जाएगा, तो इसको आप चेक बॉक्स पर टिक करेंगे। उसके बाद प्रोसीड फॉर पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अब ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा पेमेंट पेज पर, जहां पर आप अलग अलग माध्यम से इसका पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि debit card, credit card, internet banking, UPI wallet, NEFT, किसी भी माध्यम से इसका जो पेमेंट है वो आप कंप्लीट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जैसे हम इंटरनेट बैंकिंग से इसका पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है तो यहाँ पर हम उसको सेलेक्ट करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर दूसरा बैंक भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आप नीचे क्लिक करके आपको सारे बैंक के ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएंगे। तो जो भी यहाँ पर आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है उसको आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद पे नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो भी माध्यम यहाँ पर आपने सेलेक्ट किया वो डिटेल्स यहाँ पर आप डालेंगे। जैसे कि डेबिट कार्ड अगर आपने सेलेक्ट किया है तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर आप डालेंगे, या फिर नेट बैंकिंग डाला है तो नेट बैंकिंग डिटेल्स यहाँ पर आप डालेंगे और इसका जो पेमेंट है वो आप कंप्लीट कर लेंगे। बस एक बात यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जब इसका पेमेंट आप कंप्लीट करेंगे तो यहाँ पर आप जैसे इसको फाइनल सबमिट करते हैं तो आपको इस पेज को बैक या फिर रिफ्रेश बिल्कुल नहीं करना है, अदरवाइज आपका जो पेमेंट है वो डिडक्ट हो जाएगा और आपका जो एप्लीकेशन है वो कंप्लीट नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको पेज को रिफ्रेश या बैक नहीं करना है, दस सेकेंड आपको वेट करना है, ये ऑटोमेटिक ही आपको यहाँ पर रिडायरेक्ट कर देगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से हमारा जो पेमेंट है वो कंप्लीट हो चुका है। अब क्या करना है आपको, यहाँ पर ये जो आपको रिसीट जनरेट हुई है इसको आपको प्रिंट कर लेना है, क्योंकि बाद में इसको आप प्रिंट नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन दिया गया है click here for print receipt. जैसे आप प्रिंट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है, देन कैप्चा कोड डालकर प्रिंट रिसीट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद कुछ इस तरह से आपकी जो रसीद है वो प्रिंट हो जाएगी। अब यहाँ पर रसीद प्रिंट करने के बाद आपको नेक्स्ट की बटन पर क्लिक करना है। अब अगेन यहाँ पर कैप्चा कोड डालकर सबमिट करना है, जिसके बाद एक बार फिर यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अपने तीनों स्टेप कंप्लीट कर लिए हैं, मतलब हमारा जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अगर आपके केस में कोई और स्टेप बचा हुआ है, जैसे हो सकता है कि आपको यहाँ पर स्लॉट बुक करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहीं पर आपको प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप स्लॉट बुक कर सकते हैं। अभी मैं आगे आपको ये भी बता दूंगा आपको स्लॉट कैसे बुक करना है। तो एप्लीकेशन कंप्लीट करने के बाद अब आगे आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए हम वापस से होम पेज पर चलेंगे। तो यहाँ पर हम वापस से होम पेज पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर इससे पहले हम आगे का प्रोसेस मैं आपको बताऊं, कुछ एक ज़रूरी बातें मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ जो कि आपके लिए हेल्पफुल हो सकती हैं। जैसे कि अगर आपको आपके एप्लीकेशन का स्टेटस देखना है, जो कि अभी हमने आप देखा था, तो यहाँ पर देखिए होम पेज पर आपको एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन दिया गया, आप उसको यहाँ पर भी आकर चेक कर सकते हैं। और अगर किसी कारण से यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है वो कंप्लीट नहीं हो पाया है, आपने डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किए हैं, तो यहाँ पर देखिए नीचे आपको ऑप्शन दिया गया अपलोड डॉक्यूमेंट, इस पर क्लिक करके आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके अपना पेमेंट स्टेटस आप चेक कर सकते हैं। उसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया था आपको स्लॉट बुक करना है अगर, तो यहाँ पर देखिए आपको अपॉइंटमेंट का ऑप्शन दिया गया है, तो इस पर क्लिक करके आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, यानी कि स्लॉट बुक कर सकते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट आगे का प्रोसेस मैं आपको बता दूं कि जैसा कि मैंने आपको बताया था हमें कुछ एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करने होंगे जो कि हमें आरटीओ लेकर जाने हैं। तो वो प्रिंट करने के लिए यहाँ पर देखिए हमें ऑप्शन दिया गया है प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म्स। तो यहाँ से हम अपने सारे फॉर्म डाउनलोड करेंगे, क्या क्या डाउनलोड करना है, क्या क्या प्रिंट करना है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो फिलहाल इस ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर करेंगे। Then यहाँ पर देखिए नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं, application form prefilled, print form one, form one A, print acknowledgement, print slot acknowledgement, print payment receipt. तो यहाँ पर आपको क्या क्या प्रिंट करना है मैं आपको बताता हूँ और आपको कैसे पता चलेगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको सारे ऑप्शन में क्लिक करके देखना है। जैसे कि यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म प्रीफिल्ड, तो ये तो मैंडेटरी है, इस पर हम क्लिक करेंगे। जिसके बाद हमारा जो फॉर्म हमने फिल किया है लगभग पाँच छः पेज का यहाँ पर फॉर्म ऑटोमेटिक फिल होकर रेडी होकर आ जाएगा। इसको आपको प्रिंट करना है, इसको आपको आरटीओ लेकर जाना होगा। उसके बाद फॉर्म प्रिंट फॉर्म वन पर हम क्लिक करते हैं तो ये भी देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा, इसको भी आपको प्रिंट कर लेना है। उसके बाद प्रिंट एक्नॉलेजमेंट में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक्नॉलेजमेंट प्रिंट करने के लिए आपको ऑप्शन दिया गया प्रिंट एक्नॉलेजमेंट, इस पर आप क्लिक करेंगे। जिसके बाद ये जो एक्नॉलेजमेंट है यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा, आप या फिर इसको आप यहाँ पर सेव करके भी रख सकते हैं। तो ये भी आपको आरटीओ लेकर जाना है। उसके बाद नेक्स्ट, तो यहाँ पर देखिए अगर आपने स्लॉट लिया है, अपॉइंटमेंट लिया है, तो यहाँ पर आपको स्लॉट एक्नॉलेजमेंट भी ले जाना होगा। तो वो यहाँ से आप प्रिंट करेंगे, क्योंकि हमने स्लॉट बुक नहीं किया है तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ भी ओपन नहीं होगा, ब्लैंक पेज आएगा। उसके बाद प्रिंट पेमेंट रिसीट, तो यहाँ पर जैसे इस पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था जो पेमेंट रिसीट है वो डाउनलोड नहीं होती, इस तरह का एरर आता है, तो वो हमने पहले ही सेव कर ली थी। उसके अलावा एक चीज़ और मिस कर दी यहाँ पर हमने प्रिंट फॉर्म वन ए, इस पर देखिए हम क्लिक कर रहे हैं तो ये यहाँ पर प्रिंट नहीं होगा, यहाँ पर लिख के आ रहा है this form is not required for the requested transaction. तो यहाँ पर ये हमको जरूरी नहीं है, तो यहाँ पर ये साफ साफ लिख कर आ रहा है, इसलिए हम इसको प्रिंट नहीं करना है। अब जहाँ जहाँ जिस ऑप्शन पर हम क्लिक कर रहे हैं जो भी चीज़ें प्रिंट हो रही हैं सब कुछ हमको प्रिंट कर लेना है। अब यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट हमने प्रिंट किए हैं वो साथ में आपका passport size photo, Aadhaar card और आपका लर्नर लाइसेंस, ये सारी चीज़ें लेकर आपको आरटीओ ऑफिस चले जाना है। आरटीओ में जाने के बाद आपका स्क्रीनिंग किया जाएगा, जहां पर आपकी एक फ़ोटो क्लिक की जाएगी, आपके डिजिटल सिग्नेचर लिए जाएंगे और आपका ड्राइविंग टेस्ट लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने टू व्हीलर के लिए अप्लाई किया है तो आपसे टू व्हीलर, और अगर आपने फोर व्हीलर के लिए अप्लाई किया है तो आपसे फोर व्हीलर वहाँ पर चलवाई जाएगी, आपका ड्राइविंग टेस्ट बाकायदा लिया जाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपसे टू व्हीलर या फिर फोर व्हीलर चलाते आता हो तभी यहाँ पर आप इस क्लास के लिए अप्लाई करिए।
सारा कुछ जब वहाँ पर हो जाएगा तो उसके बाद आपको लगभग 15 से 20 दिन के बाद आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो आरटीओ ऑफिस से या फिर आपके घर के पते पर बाय पोस्ट आपको रिसीव हो जाएगा। अब एक बात यहाँ पर मैं आपको हाईलाइट कर दूं कि जब आप ड्राइविंग टेस्ट देने के लिए जाते हैं तो आपको खुद का व्हीकल लेकर जाना है, क्योंकि बहुत सारे आरटीओज में जो व्हीकल है वो अवेलेबल नहीं रहते हैं, तो आपको अपना खुद का व्हीकल वहाँ पर लेकर जाना पड़ेगा और उसी से आपको जो ड्राइविंग टेस्ट है वो कंप्लीट करना पड़ेगा। और एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये सारा कुछ आपको करना कब है, तो देखिए यहाँ पर अगर आपके स्टेट में slot booking करने का प्रोसेस है, अपॉइंटमेंट लेने का प्रोसेस है, तो जिस डेट में आपको अपॉइंटमेंट मिलता है उस डेट में आप जाएंगे। लेकिन अगर आपके स्टेट में अपॉइंटमेंट लेने का ऑप्शन नहीं है, जैसे कि हमारे स्टेट में अपॉइंटमेंट नहीं लेना पड़ता है, तो जब भी आप इसके लिए एप्लीकेशन कर रहे हैं उसके आप तुरंत बाद या फिर 2-3 दिन बाद, हफ्ते भर बाद कभी भी यहाँ पर आप आरटीओ ऑफिस जा सकते हैं। So I hope friends permanent licence बनाने का ये जो प्रोसेस है आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कोई डाउट आपके मन में है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। उसके अलावा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा और आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव कंटेंट देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब भी मैं अपने चैनल पर लेकर आता हूं तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल सके।